हलो दोस्तों नमस्कार मैं सुमीत महसरी सर आज मैं केमिस्ट्री का एक टॉपिक लेकर क्याया हूँ जिसका नाम है केमिकल बॉंडिंग रसायनिक बंध तो यह एक महत्वपूर्ण टॉपिक है और इसे एक कुस्टन पुष्टा ही है एक्जाम में चाहां वह NDPC का हो LDC का हो यह कोई भी एक्जाम हो तो एक कुस्टन जो है पुष्टा है इससे तो थो इसके बाड़े में हम लोग समझेंगे देखिए रसायनिक बंधन होता क्या है तो जब दो परमानू आपस में अभिकिरिया करते हैं तो बंधन का निर्मान होता है अर्थात निम्लिकित तीन परक यह करते हैं तो बंधन का निर्मान होता है और वह बंधन तीन परकार का है कौन-कौन सा है तो देखिए आयनिक बंध या वैदुत संजुजी बंध यह पहला बंध है दुसरा संजुजी बंध और तीसरा उपस संजुजबंध आयनिक बंड या इलेक्ट्रोवैलन्ड तो मुख्यता ही ये दो ही बंध जादा तर पुछता है आयनिक बंध और सहसंज़बंध बट तीसरा भी है उप सहसंज़बंध इसके वाड़े में भी हम लोग जानेंगे तीक सबसे पहला है आयनिक बंध करें कि जब दो पर्मारू के बिच इलेक्ट्रोन का अस्थानांतरन होता है तो आयनिक बंध का निर्मान होता है जब दो पड़माणू के बिच इलेक्ट्रोन का अस्थनांत्रन होता है तो आयनिक बंद का निर्मान होता है जैसे पहला है NACL, KCL, MgCl2 यह एक्जामपल है जिसमें सब एक NACL का एक्जामपल लेते हैं देखें यहाँ पे सोडियम का एक इलेक्ट्रोन जो क्रॉस से दर्साय सोडियम का एक इलेक्ट्रोन यह क्लोरीन में अस्थनांत्रित होता है जिससे आयनिक बंद का निर्मान होता है आप यहाँ पे देख सकते हैं जब एक इलेक्ट्रोन सोडियम से निकल ला है तो एक प्लस चार्ज आ जा रहा है और क्लोरीन में एक इलेक्ट्रोन आ रहा है तो एक माइनस चार्ज आ जा रहा है तो इन दोनों के बीच यानि धन आवेस और रिन आवेस के बीच जो बंधन बनता है वही आइनिक बंद कहलाता है और इसे नमक की प्राप्ती हो जाती है तो आए थोड़ा समय समझते हैं कि यह सोडियम का एक इलेक्ट्रोन कहां से आया है और कोलरीन के साथ इलेक्ट्रोन कहां से आया है तो आप ज़र ध्यान दीजेगा यहां पर जैसे देखिए सोडियम का प्रमानु संख्या होता है 11 इसका इलेक्ट्रोनिक विनियास लिखने के पस्ता दो आठ एक की प्राप्ती होती है यानि इसका प्रत्थम कक्षा के दूसरा वैसे ही जब हम कोलरीन की बात करते हैं तो कोलरीन का प्रमानु संख्या 17 होता है इसका इलेक्ट्रोनिक विनियास दो आठ साथ होता है तो देखिए यहां पर किसी भी प्रमानु को अपना अश्टक पूड़ा करने के लिए बाहरी कक्षा में 8 इलेक्ट्रोन किया हो सकता हो तो यहां पर दिखिए सबसे बाहरी कक्षा में 1 इलेक्ट्रोन है और यहां सबसे बाहरी कक्षा में 7 इलेक्ट्रोन है तो इसका मतब अगर सोडियम अपना एक इलेक्ट्रोन यह कोलरीन को दे देता है तो दोनों के बाहरी कक्षा में 8-8 इलेक्ट्रोन हो जाएंगे अता सो अगर तत्तो के बीच ये प्रमारू के बीच promet का अस्थनांतरन होता है यानि एक तत्तो से निकल कर दूसरे तत्तो में जाते हैं तो वहाँ पे आइनिक बंद का निर्मान होता है और यही दोनों मिल करके बना लेते हैं सोडियम कोलराइड अतह आप यह कह सकते हैं कि सोडियम कोलराइड में आइनिक बंद का निर्मान होता है ऐसे ही एकजाम में पुटेसियम का परमानु संख्या याद होना चाहिए 19, इसका electronic विन्यास 2, 8, 8, 1 होता है और कॉलरीन का परमानु संख्या 17, 2, 8, 7 होता है तो दिखें यहाँ पर पुटेसियम अपना एक electron किसको देदेगा कॉलरीन को तो दोनों के बारीक अक्षा में 8, 8 हो जाएगा यानि 2, 8, 8, 2, 8, 8 तो दोनों के बारीक अक्षा में 8 electron complete इसलिए के पर पलस चार्ज और सील पर माइनस चार्ज दोनों मिलकर बना लेंगे के सील प पहचान सकते हैं तो यह पहला प्रकार था आपका आइनिक बन्द और दोस्तों यह electronic विन्यास कैसे लिखा जाता है इसका वीडियो में next time बनाऊंगा और वो आपको मिल जाएगा आप उस पर देख सकते हैं चली यहाँ पर आगे फिर देखते हैं यहाँ पर आता है आपका स सा संजोजी बन्द तो देखिए का रहा है यदि दो परमारूओं के बिच इलेक्ट्रोन की साजेदारी हो तो सा संजोजी बन्द का निर्मान होता है जैसे CH4, C2H2, C3H8 तो दोस्तों यह बात ध्यान में रखना है कि सा संजोजी बन्द अधिकतर 90% to 95% जो है सिर्फ जैसे एक मैं हाइड्रोकार्बन का एक्जामपल लेता हूँ CH4 जिसका नाम है मिथन आप लोग जानते हैं इसको मार्स गैस के नाम से भी जानते हैं तो देखिए कार्बन का परमारू संख्या होता है 6 इसका इलेक्ट्रोनिक विनियास हो जाएगा 2 और 4 हैड्रोजन का परम 1 इसके एलेक्ट्रोन को मैंने क्रॉज से दिखाया है और हईड्रोजन कि कूल संख्या है कितनी 4 है कार्बन एक और हईड्रोजन चार तो देखिए यहाँ पर हाइड्रोजन क्या गड़ता है वो अक्टेट पूरा नहीं करता है ये डु पूरा करता है हिलियम के जैसा चुकि हिलियम भी एक अक्डिय गैस है, और हिलियम के, जो इसकी परमानों संख्याद 2 होती है, उसके बारीकste में इलेक्ट्रोनों की संख्याद 2 ही होती है. तो हाइड्रोजं भी डूएट पूरा करना चाहेगा, तो इसी परकार से hydrogen यहां पर क्या करेगा यह carbon से एक electron साजा करेगा अपना duet पुड़ा कर लेगा ये भी साजा कर लेगा ये भी साजा कर लेगा और ये भी साजा कर लेगा और दीखिए साजा का मतलब होता है कि एगर hydrogen ने साजा किया है तो carbon भी साजा करेगा तो carbon के पास 4 electron है और चारो हाइडोजन से एक-एक इलेक्ट्रोन की साजागर कर लेता है तो इसके भी आठ इलेक्ट्रोन कम्प्लीट हो जाते हैं इस परकार से यह सनरचना इनकी बन जाती है और दोनों का जो है अपना कक्छा पुड़ा हो जाता है इस परकार से मिठेन की प्राप्ती होती है तो दोस्तो इसे हम बोलते हैं अनुसुत्र इसे बोलते हैं बिंदुसुत्र और इसे बोलते हैं सनरचना सुत्र ठीक है और यहाँ पे जो बंध का निर्मान हो रहा है वह सह संजोजी बंध है उसके बारे में हम लोग देखेंगे देखिए सास सोजी बंध तीन परगार के होते हैं एकल बंध, दूई बंध और त्री बंध तो समाने तह एकल बंध का मतलब होता है कि जब एक-एक इलेक्ट्रोन की सज़दारी हो तो वहाँ पे एकल बंध होगा दो-दो इलेक्ट्रोन की सज़दारी हो तो डबल बंध होगा और तीन-तीन इलेक्ट्रोन की सज़दारी हो तो ट्रिपल बंध होगा यहाँ पे देख भी सकते हैं एकल बंध यानि सिंगल बंध यदि दो परमारों के बिच एक-एक electron की साज़धारी हो तो एकल बंद का निर्मान होता है जैसे CH4 अभी मैंने बनाया दूई बंद में यदि दो परमारूं के बिच दूदो electron की साज़धारी होती है तो दूई बंद का निर्मान होता है जैसे C2H4, O2ETC O2 मतब oxygen उसका भी मैं एक्जाम्पल दे लेता हूँ तेखिए ओक्सीजन का परमालुस नहीं क्यों होता है आठ इसका electronic विनियास दो और छे होगा बारिक अक्छा में 6 इलेक्ट्रोन देखिए ओक्सीजन कितना है? दो अक्सीजन है यानि कितने कि साजह हुआ, दो-डो इलेक्टरों की साज़ा हुआ, इसलिए दोनों के बीच डबल बॉंड का निर्मान होगा ठीक है, त्री बंध में क्या है? त्री बंध में देखिए, यदि यदि दो परमारूं के बीच तीन-तीन इलेक्ट्रोन की सज़ेदारी हो यदि दो परमारू के बिच तीन-तीन इलेक्ट्रोन की सज़ेदारी हो तो त्री बंध का निर्मान होता है जैसे C2H2 N2 इत्यादी तो nitrogen का मैं एजामपल देखर के दिखा गेता हूं देखें, nitrogen का परमारू संख्या होता है, साथ इसका electronic विनियास दो और पाँच तो देखें, दो nitrogen है तो nitrogen के बारे कक्षा में कितना electron पाँच इलेक्ट्रोन है ठीक है? अब पाँच इलेक्ट्रोन ये तीन इससे साज़ा कर लेगा पाँच तीन आठ इसमें भी पाँच इससे साज़ा कर लेगा पाँच तीन आठ इस तरीके से दोनों का अक्टेट पूरा हो जाता है और दोनों के बीच ट्रिपल बांड का निर्मान होता है तो इस तरीके से ये त्री बंद हो गया लेकिन है सह संज़जी बंद ही क्योंकि इसमें इलेक्ट्रोन की साज़ेदारी हो रही है तो आप यहां पे खिलियर हैं कि सह संज़जी बंद तीन प्रकार का होता है एकल बंद एकल बंद में क्या होता है कि यहां एक-एक इलेक्ट्रोन की साज़ेदारी होती है दुई बंध में दो दो इलेक्ट्रोन की सज़ेदारी होती है ट्रिपल बॉन्ड में तीन तीन इलेक्ट्रोन की सज़ेदारी होती है इस तरीके से सा संज़ेदारी बंध है तीन प्रकार का होता है ठीक है उसके बाद एक लास्ट बचता है जो है आपका उपसा समझजी बंद दखे यदि किसी परमारू दोरा एक जोड़ा इलेक्टरोन यानि निर्जन जोड़ी जिसको बोलते हैं जोड़ा electron जिसको निरजन जोड़ी बोलते हैं किसी अन्य परमारू को दान में देता है तो वहाँ पे उपस सुझीज बंदगा निर्मान होता है जैसे H204, HNO3, इत्यादी यह नहीं कहने का अर्थ ही है कि अगर कोई परमारू एक जोड़ा इलेक्ट्रॉन जो है दान में देता है जैसे कि एक एक्जामपल हम O3 का एक्जामपल लेते हैं इसका नाम है ओजोन यह ओजोन का फर्मूला है और ऑक्सिजन का आप लोग जानते हैं परमारू से खहता है ओक्सिजन के बाहरी कक्षा में 6 इलेक्ट्रॉन ठिक यह ओक्सिजन दो इससे साजा करेगा आठ पुड़ा हो गया और यह भी दो इससे साजा कर लेगा आठ पुड़ा हो गया परम्त यहां पर तो इसके 6 ही इलेक्ट्रॉन है ना तो अभी इसको 2 कहां से मिलेगा तो दिख तो यहाँ पर बंद क्या बंद है तो देखी यहां पर 2-2 ऐलेक्ट्रोन की सज़दारी होई तर डबल बॉंड और यहाँ पर दान दिया गया है इसलिए इसको एरो से दर्साया जाएगा तीर से दर्साया जाएगा, तो यहाँ पर उपसा संझजी बंद का निर्मान होता है, तो इस तरीके से दोस्तों जो है हम पहचान सकते हैं अलग लग तरीके से अलग लग योगिकों का कि भाई किस योगिक में कौन सा बंध पाया जाता है और इलेक्ट्रोनिक विन्यास को समझने के लिए मैं अगले वीडियो को जो है इसमें हम बनाऊंगा कि भाई कैसे खान गयात किया जाता है तो फिलाल आज दोस्तों इतना ही और आप जानते हैं वीडियो को आप सेयर करते रहिए सब्सक्राइब करते रहिए और बेल आइकन पर जरूर बटन दबाए ताकि अधिक सधिक लोग को इसका नोटिफिकेशन मिल सके धन्यवाद